Hello and welcome to Tech Info YD तो आज से हम एक new series बेस्ट कर रहे हैं जिसमें हम सिखेंगे कैसे online pizza shop हम create कर सकते है Morn Stack की मदद से तो यहाँ पर Morn Stack का मतलब क्या है इसमें हम MongoDB यानि के database है फिर express फिर react जो के printed library है और nude की मदद से हम जबे server create करेंगे तो यह बहुत helpful series है अगर आप beginner है intermediate है या पिर अगर आप कोई other language से Morn Stack में या पिर react में switch कर रहे है तो भी आपको बहुत कुछ इसमें सीखने मिलेंगा तो make sure आप इस चैनल को subscribe करके रखे और bell icon प्रेस करके रखे तो आपको इसकी latest notification मिलती रहेंगी तो अभी हमने कुछ इसका demo create नहीं किया है मगर यहां पर आप देख सकते हैं draw.io पर मैंने कुछ PPT इसकी create करने की कोशिश की थी लेकिन इसमें काफी time जा रहा था तो पिर मैंने इसको छोड़ दिया मगर कुछ rough-sa design हमारे पास अभी available है जो कि मैं आपको एक बर बता देता हूँ यादर रहे यह final output नहीं है यह सिर्फ एक dummy सा output है हमारे पास यह हमारा main screen है तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर top bar है जिसमें कुछ लिखा हुआ है oke oke a- yani text pre home delivery इसके बाद में हमारे पास कुछ links है यहां पर इसके बाद में हमारे पास main navigation bar है जिसके अंदर हमारे पास logo है फिर टाइटल है उसके बाद में में login और card और इसके बाद में हमारे पासuli है यहां पर देखी pizzas तो पीजा के अंदर क्या है? सबसे पहले उसका टाइटल शो कर रहे हैं, फिर वो पीजा कौन सा है वो शो कर आ रहे हैं, उसके बाद में हमारे पास क्या है? यहां पर sizes है, क्योंकि पीजा के अंदर क्या होते हैं, medium, large, extra large, ऐसे size होते हैं, तो यहां पर हम उसको select कर सकते हैं, यहां पर select box रहेंगा, जिसकी मदद से आप select कर पाएंगे, उसके right hand side पर हमारे पास है quantity, अब कितनी quantity में उसको चाहिए? क्योंकि user एक से जादा भी दे सकता है, अब यह quantity हम यहां पर भी show कराएंगे, और जब यह add to cart करेंगा, तो वहां से भी हम उसको change कर पाएंगे, और यहां पर देख सकते है price, तो price हम क्या करेंगे, उसको real time price show कर देंगे, जैसे के मान लीजिए, यह size पर click करता है, large पर, और quantity जितनी select करेंगा, उसका addition होके, यहां पर total price show कर देंगा, फिर यहां पर add to cart है, add to cart जैसे ही करेंगा, तो सबसे पहले अगर login है, तो उसको cart show नहीं है, तो यहां पर उसको login screen यहां पर नजर आएंगी, फिर से कहता हो कि यह final output नहीं है, हम इसको अपने according design करेंगे, और इस series का focus UI पर जादा नहीं है, तो हम जो है logical part जादा देखेंगे, इसमें, इसके बाद में, जैसे यह cart पर जाएंगा, तो यहां पर देखिए, उस उसके बाद में हमारे पास right inside पर payments का option रहेंगा, तो payments में क्या है हमारे पास, यहां पर हम देखिए, PayPal तो हमने use किया था पिछले project में, तो यहां पर हम क्या करेंगे, Stripe का use करेंगे, पेमेंट के लिए हम क्या करेंगे, यहां पर Stripe का use करेंगे, और इसके बाद में एडमिन तो admin panel का मैंने design अभी नहीं किया, क्योंकि इसमें काफी time लग रहा था और क्योंकि मैं full time job करता हूँ, तो इतना time नहीं है मेरे पास कि मैं पूरा design करते बाट हूँ तो ये एक rough सा design है, तो इसमें आपने confuse नहीं होना कि ये कैसा design है क्योंकि हम इसको bootstrap का इस्तेमाल करने वाल है project में, तो इसको और better करेंगे और ये सिर्फ एक illustration एक ppt है, tra.io पहली बार मैं भी try कर रहा था तो कुछ इस तरीके से बनाया था design, मार इसमें काफी time लगता है तो फिर मैंने इसको छोड़ दिया फिर हम क्या करेंगे directly project पर काम करेंगे और क्या करते हैं इसके अगले वीडियो में प्रेक्विजिट्स और installation देख लेते हैं I know, बहुत सारों को तो पता होंगा कैसे installation करना है, लेकिन फिर भी एक formality है जो के हम इस वीडियो में देख लेंगे मैं पूरी कोशिश करूँगा उसको जवाब देने की, तो मैं मिलता हो next video में